Hi and welcome to the High Priestess Tarot. आप सब लोगों का बहुत ज़्यादा स्वागत है। सो let us सी आज 3rd March 2022 में आप लोग क्या देख सकते हैं, क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, आपके लिए यूनिवर्सल गाइडेंस मैसेजेस क्या होगा from the spirit energy. So ये एक जनरल रीडिंग है, यहाँ पे जोडियाक वगैरह कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं है। अगर मैसेजेस आपसे रेजोनेट करता हो तभी मैसेजेस को समझना आपके लिए है, बाकी के मैसेजेस यहीं पे छोड़ के जाना दूसरे व्यूअर्स के लिए। सो, शुरू करते हैं एंड let us सी आज, uh, 3rd March 2022 में आप लोग क्या जान सकते हो, क्या जानना ज़रूरी है। We have 8 of, uh, Wands, the Moon energy and the 7 of Swords energy. So first of all, collective जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है इज़ कि आज का जो दिन है आप kind of, uh, going with the flow वाला सिचुएशन से गुजर रहे हो। आज के दिन ना ही आप कोई खास प्लानिंग कर रहे हो, ना ही आप खुद को प्रेशराइज कर रहे हो। आज काइंड ऑफ फ्लो के साथ आप जा रहे हो, जब जैसे, uh, जो भी रिक्वायरमेंट है आप उसे पूरा कर रहे हो। I also see here that आज आपको किसी से सपोर्ट मिल सकता है या आप किसी को सपोर्ट कर रहे हो। आज आपके इमोशंस जो है वो काफ़ी हाई है, चाहे वो पेन हो, अ, चाहे वो हैप्पीनेस हो, चाहे वो टेंशन हो, जो भी इमोशन है, जो भी फीलिंग है जो आप फील कर रहे हो, अ, या फील कर रहे हो इन दिनों, वो आज काफ़ी हाई होगा, वो आज काफ़ी ज़्यादा होगा। बट I सी जो लोग किसी पेनफुल सिचुएशन से गुजर रहे हो, अगर आप बहुत ज़्यादा सैड हो, बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड फील कर रहे हो, आई सी दैट आपके सामने कोई ऐसा फ्रेंड होंगे या कोई भी ऐसे पर्सन होंगे जो काइंड ऑफ आपको सपोर्ट कर रहे हैं, जो काइंड ऑफ आपका साथ दे रहे हैं ऐसे सिचुएशन में, जो आपको एक सोल्यूशन बताने की कोशिश कर रहे हैं। बट ऐसा भी हो सकता है कि आपका कोई करीबी पर्सन जिसे सपोर्ट की ज़रूरत है, जो इमोशनली बहुत ज़्यादा, अ, डिप्रेस्ड फील कर रहे हैं या जो सपोर्ट चाहते हैं, आई सी दैट आप लोग काइंड ऑफ इस फ्रेंड को सपोर्ट कर रहे हो, ठीक है। बट आज का दिन थोड़ा सा इमोशनल रहेगा, आज का दिन थोड़ा सा, अ, फ्रेंड्स एंड फैमिली ओनली दिन रहेगा। आज ऐसा नहीं है कि आप बाहर जा रहे हो, पार्टी कर रहे हो, सोशलाइज कर रहे हो। आई सी दैट आज आपके लाइफ में जो भी सारी चीज़ें इम्पोर्टेंट है, आपकी फैमिली, आपके फ्रेंड्स, आपके बच्चे, आपका घर, आपका, अ, करियर, आप इन सारी चीज़ों पे काइंड ऑफ ज़्यादा फोकस कर रहे हो। We have the chariot energy आपके करियर सिचुएशन में।
We have the Queen of Cups and the Three of Cups. So आपके करियर सिचुएशन में collective, what I really see is that, uh, first of all, um, आप काइंड ऑफ स्टेबल हो, but at the same time आज आपके, uh, ड्रीम्स काफ़ी हाई है, आज आप किसी चीज़ को सेलिब्रेट कर रहे हो। सो ओवरऑल आई सी बहुत सारे लोग आप किसी बात पे बहुत ज़्यादा खुश हो, आप किसी बात पे, uh, सेलिब्रेट कर रहे हो एंड आप आज बहुत ज़्यादा फोकस्ड हो अपने फ्यूचर पे। लाइक like, आने वाले सालों में, आने वाले दिनों में आप काइंड ऑफ प्लान कर रहे हो दैट आप क्या करना चाहते हो। आज से पाँच साल बाद, दस साल बाद आप आज थोड़ा सा उस पर ज़्यादा फोकस्ड हो। बट ओवरऑल आज आपके करियर या फाइनेंसेस में भी आई सी दैट लोग आपको हेल्प कर रहे हैं या आपके लाइफ में कोई ऐसा स्पेशल पर्सन है जो आपको हेल्प कर रहे हैं। आज के दिन का सबसे बड़ा मैसेज जो होगा आपके करियर वाइज या आपके finances wise is that do not lose hope. Hope lose मत करना। जो भी काम कर रहे हो, जो भी मैनिफेस्ट कर रहे हो, जिस भी चीज़ के पीछे दिन रात मेहनत कर रहे हो, यू नो, होप मत छोड़ना, होप लूज मत करना, बिकॉज आप जो भी सपना देख रहे हो उसमें लाइक वो सपना पूरा हो सकता है, ये मुमकिन है, आप में वो काबिलियत है। या तो वो सही टाइम पे होगा या फिर आपको सही रास्ते पे चलना होगा, वो एफर्ट, वो एनर्जी, वो सब कुछ देना होगा ताकि आप इस सपने को पूरा कर सको। आई ऑल्सो सी कुछ लोग आप किसी ऐसे सिचुएशन पे ज़्यादा फोकस्ड हो आज, आ, जो उतना भी इम्पोर्टेंस नहीं है। लाइक like, आप काइंड ऑफ टेंशन ले रहे हो किसी मीटिंग का, किसी असाइनमेंट का, कोई से लाइक पैसों का, सेविंग्स का, घर का, ईएमआई का, बट कुछ और भी इम्पोर्टेंट इश्यूज है जिसके ऊपर आप नज़र नहीं डाल रहे हो। सो, कोशिश करो दैट आप इस वक्त जिस भी चीज़ में फोकस्ड हो, जिस भी बात में आप टेंस्ड हो, जो भी आप ढूंढ रहे हो, कर रहे हो, टेंशन ले रहे हो, आपका मेन टारगेट क्या है, आपका मेन पिक्चर क्या है, मेन प्लानिंग स्ट्रैटेजी क्या है। आप छोटे-मोटे चीज़ों पे बहुत ज़्यादा टेंस्ड हो या फोकस्ड हो या टेंशन ले रहे हो, आ, जो ऐसी चीज़ें जिससे बड़ी चीज़ें हैं आपके लाइफ में, लाइक आप अपना ब्लेसिंग काउंट नहीं कर रहे हो, आप अपने प्रॉब्लम्स को काउंट कर रहे हो। सो आई फील हियर बहुत सारे लोगों के लिए आपको थोड़ा सा और ग्रैटिट्यूड शो करना है टुवर्ड्स द यूनिवर्स। आपको ये भी देखना है दैट आपके पास क्या है, ना ही कि सिर्फ ये कि क्या नहीं है। सो, आज स्पेशली आप पॉजिटिव एनर्जी में हो, सो इस पॉजिटिविटी को मेंटेन रखो एंड ये सोचो दैट इसके आगे आप क्या कर सकते हो एंड ऑल्सो इस वक्त आपके लाइफ में आपके प्रायोरिटी क्या है।
बहुत सारे लोग आप अपने प्रायोरिटी के बाहर जाके कुछ कर रहे हो, कुछ ऐसी चीज़ में या कुछ ऐसा काम में आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो आज जो आ, आपको उतना अच्छा रिजल्ट्स नहीं दे रहा है, जो काइंड ऑफ एक wastage of time, energy, money या एफर्ट हो सकता है। सो, जो भी खर्च कर रहे हो सोच समझ के करो एंड प्लानफुली करो, स्ट्रैटेजी वाइज करो, अंधाधुन मत करो। Um, ये मत सोचो कि ठीक है जो होगा देख लेंगे, बिकॉज आप अपना टाइम, एनर्जी, एफर्ट, पैसा क्यों वेस्ट करोगे, ठीक है। So that is something you should be knowing. आपका लव और इमोशनल में we have the king of cups, the morning energy and the seven of cups. I definitely see that बहुत सारे लोग आपका ऑप्शंस ओपन है आज। कुछ लोग आप ऑनलाइन हो, फ्लर्टिंग या आप ऑनलाइन डेटिंग कर रहे हो फिलहाल, सिंगल्स हो मे बी आप, एंड आप काइंड ऑफ, uh, आप बस काइंड ऑफ चीज़ों को कैजुअल रखना चाहते हो, आप इतना ज़्यादा टेंशन नहीं लेना चाहते अपने लव लाइफ को लेके, आप ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना चाहते बिकॉज ऑलरेडी आपके लाइफ में दूसरे जगहों पे स्ट्रेस है। Um, जो लोग रिलेशनशिप में हो, आई सी दैट आप जो मैनिफेस्ट कर रहे हो वो ठीक है, बट आज का दिन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग रह सकता है। आई सी आप, आप जितना कंफ्यूज्ड हो उससे ज़्यादा आपके पर्सन कंफ्यूज्ड है दैट, um, आखिर क्या चाहते हैं या क्या हो रहा है। इस पर्सन के मन में इमोशंस है, उस बारे में कोई भी शक नहीं है। ये पर्सन डेफिनेटली, डेफिनेटली इमोशंस रखते हैं, प्यार हो, लाइकिंग हो, um, जो भी है इस पर्सन के मन में है। बट आई सी दैट ये पर्सन थोड़ा सा और वेट करना चाहते हैं, थोड़ा सा और यू नो क्लैरिटी पाना चाहते हैं, थोड़ा सा और डायरेक्शन चाहते हैं, बिकॉज आई सी रिसेंटली कुछ कॉन्फ्लिक्ट था, रिसेंटली कोई टावर मोमेंट था, रिसेंटली आप लोग काइंड ऑफ, um, या तो किसी झगड़े से निकले हो या घर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था, um, इस कनेक्शन को लेके आप लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे थे। सो आई सी दैट इस पर्सन को थोड़ा सा वैलिडेशन चाहिए, इस पर्सन को थोड़ा सा भरोसा चाहिए दैट ये पर्सन आपके कनेक्शन में इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो सेफ है एंड ऐसा करने से आप लोगों का सच में कोई फ्यूचर बन सकता है। बिकॉज आई सी आपके पर्सन के मन में इमोशन है बट ये पर्सन कंफ्यूज्ड है दैट इस इमोशंस के बेसिस पे आपके कनेक्शन पे इन्वेस्ट करना सही होगा या गलत। जो लोग कॉन्फ्लिक्टेड रिलेशनशिप में हो, लॉन्ग डिस्टेंस लाइक, uh, प्रॉब्लम है, कॉन्फ्लिक्ट है, सेपरेशन uh, है, आई सी अभी भी आपके पर्सन फीलिंग्स रखते हैं अपने मन में, अभी भी ये पर्सन फील करते हैं आपके लिए, बट द प्रॉब्लम इज ये पर्सन चीज़ों को सीरियसली नहीं लेते हैं या ये पर्सन चीज़ों को लाइक एक्शन नहीं ले रहे हैं। ये पर्सन लाइक ठीक है, हो रहा है, होने दो, देखा जाएगा। मे बी अपने ऑप्शंस ओपन रख रहे हैं, मे बी ये बस कैजुअली ले रहे हैं चीज़ों को, ठीक है। सो, थोड़ा सा और सीरियस होने की ज़रूरत है, थोड़ा सा और क्लियर um, होने की ज़रूरत है दैट आखिर किसको क्या चाहिए इस कनेक्शन से एंड क्यों, क्या इंटेंशन के साथ uh, ये पर्सन इस कनेक्शन में इन्वेस्ट कर रहे हैं। सो, ये दो चीज़ अगर इस पर्सन को क्लैरिटी मिले, आई सी ये पर्सन अपना डिसीजन ले सकते हैं। So overall that is what I see for you आपका 3rd March 2022। I hope कि आपको हेल्प करेगा, रेजोनेट करेगा। Thank you so much for watching. General reading था, सो जितना रेजोनेट किया उतना ही लेना, इसको बिल्कुल भी फोर्स मत करना अपनी सिचुएशन पे। Thank you so much, take care, God bless you and good bye.